भारतीय जनता पार्टी ने आज अपने प्रत्याशियों की चौथी सूची जारी कर दी है और सभी मौजूदा विधायकों पर एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी ने भरोसा जताया है और जो सीटें सबसे मजबूत मानी जाती हैं बीजेपी के लिए उनमें JABALPUR कैंट भी शामिल है। यहाँ से लगातार दो बार से विधायक ashok rohani जी को एक बार फिर से बीजेपी ने टिकट से नवाजा। सबसे पहले उनसे ही बातचीत करते हैं। हमारे साथ ashok rohani जी हैं। पहले तो रोहानी जी, बहुत बहुत आपको बधाई और शुभकामनाएं। फिर से लगातार तीसरी बार आपको टिकट से नवाजा गया है, पहली प्रतिक्रिया आपकी।
आपका आपका धन्यवाद। मैं सबसे पहले तो केंद्रीय नेतृत्व का और प्रदेश नेतृत्व का आभार व्यक्त करता हूं कि मुझे तीसरी बार सेवा करने के का जो अवसर प्रदान करने के लिए मुझे मुझ पर भरोसा जताया है, मैं उस भरोसे पर खरा उतरूं और भारतीय जनता पार्टी को सातवीं बार और मैं तीसरी बार कैंट विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी को विजयश्री दिलाऊं और उसके पीछे मेरा भरोसा कार्यकर्ता और जनता है।
जी, लगातार आपके पिताजी और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष ईश्वरदास रोहानी जी यहाँ से विधायक रहे, वो लेगेसी आपको लग रहा है कि आप लगातार बढ़ाएंगे यहाँ से?
निश्चित रूप से कैंट विधानसभा दादा एक परिवार देकर गए थे, उस परिवार की सेवा करने का मुझे दादा के जाने के बाद अवसर मिला और उस सेवा को हमने निरंतर कार्यकर्ताओं की ताकत पर और भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं के दम पर आगे बढ़ाया। इसलिए आत्मविश्वास के साथ कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ से सातवीं बार पुनः विजयी होगी और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता जो बूथ स्तर तक उसने जो जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ जनता को पहुँचाया है और केंद्र और प्रदेश सरकार की नेतृत्व की जो डबल इंजन की सरकार है, उन योजनाओं ने जो कैंट विधानसभा में जन जन तक योजनाओं को नीचे तक ले जाने का काम किया, संगठन ने जो मजबूती के साथ काम किया, इसलिए आत्मविश्वास के साथ कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी इस बार कैंट विधानसभा पिछली लीड से अधिक लीड से जीतेगी।
बीजेपी ने हर बूथ पर पचास फीसदी से ज़्यादा वोट शेयर लेने का लक्ष्य दिया है। कैंट विधानसभा को लेकर आपकी क्या तैयारी?
हम पचपन प्रतिशत पिछली बार पा चुके हैं, इस बार हमारा लक्ष्य पैंसठ प्रतिशत पे। हमारे कार्यकर्ता सत्तर पे हैं, लेकिन मैं अति आत्मविश्वास में नहीं हूँ, लेकिन हम पैंसठ प्रतिशत वोट इस समय भारतीय जनता पार्टी को दिलाने के लिए परिश्रम करेंगे और लड़ाई हमारी पैंसठ प्रतिशत वोट की, हर बूथ पर हमको पैंसठ प्रतिशत वोट मिले। पिछली बार हमको पचपन प्रतिशत वोट मिला था, इस बार हम दस प्रतिशत उसमें और बढ़ोतरी करके देंगे।
ठीक, आपका सबसे बड़ा मुद्दा जिसको लेकर जनता के बीच में जाएंगे और आप जो CONFIDENCE जता रहे हैं उस मुद्दे पर जनता के साथ।
देखिए, सबसे पहले तो हमारा जो रिश्ता बना हुआ वो रिश्ता और मजबूती के साथ बना रहे, वो मुद्दा महत्वपूर्ण है। साथ ही हमने जो अभी पिछले कार्यकाल में जो कार्य किए और जो कार्य रह गए हैं, हमारा जो सामने हमारा जो लक्ष्य है उसको हमारा उस मुद्दे को लेकर पिछले मुद्दों में जो हमने जनता के बीच में काम किया उसको लेकर हम जनता के बीच में जाएंगे। हमारा सबसे बड़ा जो इन पाँच सालों में जो संपर्क रहा वो ये रहा कि पंद्रह महीने की कांग्रेस की सरकार में जो तकलीफ हुई उस तकलीफ से जनता को निजात दिलाना, दो साल का जो कार्यकाल कोविड का रहा उसमें जो कष्ट हुआ जनता को, लोगों को, उसमें एक परिवार के बेटे और भाई के रूप में जो हमने आ, सेवा की हमारे कार्यकर्ताओं और हमने उसको, और इन डेढ़ साल के कार्यकाल में जो पिछले हमारे कार्यकाल के जो वचन था दो हज़ार अठारह को, उसको निभाने का हमने पूरा प्रयास किया। जो कुछ रह गया है और नए सपनों के साथ फिर हम आएंगे।
जी, आ, कैंट जैसा जिक्र किया हमने, बीजेपी के लिए सबसे सेफ सीट मानी जाती है, लेकिन कांग्रेस के लिए उतनी ही कठिन सीट है। अभी तक प्रत्याशियों का ऐलान कांग्रेस पार्टी में नहीं हुआ है, किस तरह से देखते हैं आप और ये संभावित चुनौती को लेकर?
देखिए क्या है, आ, कैंट विधानसभा हो जहाँ कोई भी सीट हो, ये चुनाव के समय पर सिर्फ सक्रिय होना, आ, कांग्रेस उसके बाद गायब हो जाती है। हमारे कार्यकर्ता और हम पार्टी पूरे पाँच साल जनता के बीच में रहते हैं और जनता के सुख दुख से लेकर विकास कार्यों से लेकर सेवा कार्यों तक हम जनता के बीच में रहते हैं। चुनाव के तीन महीने पहले आप पूरे क्षेत्र को जान ही नहीं पाएंगे और इन तीन महीने में अगर कोई भी कैंडिडेट कांग्रेस का आएगा और वो जनता के बीच में जाएगा तो जनता सबसे पहले उनसे सवाल ये करती है कि आप लोग पौने पाँच साल कहाँ रहते हैं। तो मैं सबसे बड़ी बात कांग्रेस के लिए तकलीफदायक ये है कैंट विधानसभा में कि उसके बाद ही गायब हो जाते हैं, न किसी के सुख दुख में रहते हैं, न किसी के सेवा में रहते हैं, न किसी के विकास कार्य में रहते हैं। इसलिए कैंट विधानसभा का सबसे बड़ा कारण यही है कि कांग्रेस यहाँ पर नील है।
जी, एक आखिरी सवाल, आपका दावा सबसे मजबूत क्यों है?
जनता और कार्यकर्ता, यही हमारा दावा मजबूत है और वही मेरी ताकत है। और जिस तरीके से दादा ने इस विधानसभा को एक पन्ना प्रभारी से लेकर बूथ प्रभारी तक मजबूत किया, उसको निरंतर हमने आगे बढ़ाने का प्रयास किया है। और मैं कैंट विधानसभा के उन कार्यकर्ता जो दादा बनाकर गए थे, ये सीट कांग्रेस की थी उन्नीस सौ तिरानवे से पहले, ये जो गढ़ दादा बनाकर गए, उस जो कार्यकर्ताओं की बहुत बड़ी टीम बनाकर गए, उस मोतियों की माला को हमने बिखरने नहीं दिया, संजो कर रखा, बल्कि उस मोतियों की माला के एक एक मोती और मोती जोड़ने का काम किया है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बात की ashok rohani जी से, जो लगातार दो बार से JABALPUR कैंट से विधायक हैं। इससे पहले उनके पिता और मध्य प्रदेश विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष ईश्वरदास रोहाणी भी लगातार चार बार इसी कैंट क्षेत्र से विधायक रहे हैं और अब वो कह रहे हैं कि उनका दावा इसलिए मजबूत है क्योंकि लगातार संगठन के दम पर एक बार फिर कैंट विधानसभा वो जीतेंगे। और न सिर्फ ये कह रहे हैं कि ये चुनाव जीतेंगे, बल्कि पार्टी की ओर से हर बूथ पर पचास फीसदी वोट शेयर पाने का जो लक्ष्य दिया गया है, वो कहते हैं कि बीते चुनाव में ही कैंट विधानसभा पचपन फीसदी वोट बैंक से वोट शेयर से बीजेपी ने जीती थी और दावा कर रहे हैं कि इस बार पैंसठ फीसदी वोट शेयर JABALPUR कैंट में बीजेपी लाकर दिखाएगी। कह रहे हैं कि इस बार फिर कमल JABALPUR कैंट में ज़रूर खिलेगा। कैमरामैन सतीश सराठे के साथ Vijendra Pandey, I B C twenty four, Jabalpur.